नमस्कार दोस्तों, मैं Jaiprakash Silaich आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम क्वेश्चन सोल्व करेंगे RPSC ASSISTANT PROFESSORRPSC 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है। संबंध गुणांक आर होता है बी वाई एक्स तथा बी एक्स वाई दोनों प्रतीपगमन गुणांकों का। फर्स्ट ऑप्शन है गणितीय माध्य, सेकंड ऑप्शन है गुणोत्तर माध्य, थर्ड ऑप्शन है ऋणात्मक माध्य, फोर्थ ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। The correlation coefficient R is the, हमें जो फिल इन दी ब्लैंक्स भरना है, of the two regression coefficient B Y X and B X Y. First option arithmetic mean, second geometric mean, third है हार्मोनिक मीन और फोर्थ है नन ऑफ these. तो यहाँ पे एक तो हम देखें कि संबंध गुणांक दे रखा है, जबकि इसका नाम होता है सहसंबंध गुणांक। तो कई बार क्वेश्चन में थोड़ा बहुत हिंदी में प्रिंटिंग में कुछ ना कुछ मिस्टेक आ जाती है, तो हमें इंग्लिश के वर्ड भी पता होना चाहिए। तो CORRELATION कोफिशिएंट यानी सहसंबंध गुणांक, और संबंध गुणांक देते हैं तो भी इसका मतलब हम यही मान के चलेंगे कि ये सहसंबंध गुणांक दे रखा है। और बी वाई एक्स और बी एक्स वाई दोनों का क्या होता है, तो करेक्ट ऑप्शन है ज्योमेट्रिक मीन। ये हम प्रूफ भी कर चुके हैं बेसिक कॉन्सेप्ट में कि बी वाई एक्स, इसका अगर हम सॉल्यूशन देखें तो बी वाई एक्स होता है R into sigma Y upon sigma X, और बी एक्स वाई होता है वो होता है R into sigma X upon sigma Y. इसे का इक्वेशन नंबर टू। अगर इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को मैं मल्टीप्लाई करूं तो equation one into equation two, this implies B Y X into B X Y equals to R into sigma Y upon sigma X into R into sigma X upon sigma Y. तो सिग्मा एक्स से sigma X cancel, sigma Y से सिग्मा वाई कैंसिल, तो हमें मिलेगा राइट हैंड साइड में मिलेगा आर स्क्वायर और लेफ्ट हैंड साइड में मिलेगा B Y X into B X Y. और अगर इस प्रकार का रिजल्ट होता है तो हम कहते हैं कि जो आर होता है वो बी वाई एक्स और बी एक्स वाई इन दोनों का ज्योमेट्रिक मीन होता है। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन है सेकंड ऑप्शन यानी गुणोत्तर माध्य। अगर पी स्क्वायर बराबर, अगर हम कहें कि पी स्क्वायर बराबर ए बी है, तो हम कहेंगे कि जो पी है वो क्या है, geometric mean of A and B. तो अगर P है वो A और B का ज्योमेट्रिक मीन है तो P square बराबर ए बी मिलेगा। तो यहाँ पे आर स्क्वायर बराबर B Y X into B X Y है, तो हम कहेंगे कि आर है वो ज्योमेट्रिक मीन है इन दोनों का, चाहे ए और बी का ज्योमेट्रिक मीन कहो चाहे बी और ए का ज्योमेट्रिक मीन कहो, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि दोनों प्रतीपगमन गुणांक यानी समाश्रयण गुणांक ऋणात्मक हैं तो दोनों वैल्यू नेगेटिव दे रखी हैं तो सहसंबंध गुणांक होगा, यानी आर की वैल्यू बतानी है। फर्स्ट ऑप्शन है धनात्मक, सेकंड ऑप्शन ऋणात्मक, थर्ड ऑप्शन शून्य, फोर्थ ऑप्शन उपरोक्त में से कोई नहीं।
If both the regression coefficient are negative then coefficient of correlation is positive, negative, zero, none of these. तो ये जो हमारा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को भी हमने previous क्वेश्चन किया था उसी फॉर्मूले से सोल्व कर सकते हैं। तो हमारा बी वाई एक्स था वो था R into sigma Y upon sigma X, और हमें पता है कि सिग्मा वाई और सिग्मा एक्स ये दोनों कैसे होते हैं, पॉजिटिव होते हैं या जीरो हो सकते हैं, लेकिन कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकते। तो ये वैल्यू हमेशा, एक बार जीरो वाला ऑप्शन छोड़ दें तो ये वैल्यू हमेशा पॉजिटिव, और हमें दे रखा है कि जो REGRESSION कोफिशिएंट है वो नेगेटिव है, तो ये वैल्यू नेगेटिव, तो अगर ये वैल्यू नेगेटिव है तो राइट हैंड साइड को भी नेगेटिव होना पड़ेगा, और राइट हैंड साइड नेगेटिव तभी संभव है जब आर कैसा हो, नेगेटिव हो। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर बी वाई एक्स है वो नेगेटिव है, this implies are कैसा होना चाहिए, नेगेटिव होना चाहिए। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन है सेकंड ऑप्शन। अगर हम दूसरा REGRESSION कोफिशिएंट और लिखें बी एक्स वाई, तो R into sigma X upon sigma Y, इससे भी ये नेगेटिव है तो इसको नेगेटिव होना पड़ेगा क्योंकि ये क्वांटिटी कैसी है, पॉजिटिव है। तो इससे भी ये रिजल्ट मिलेगा कि आर कैसा है, नेगेटिव है। और आर स्क्वायर बराबर हमने निकाला था B X Y into B Y X, तो इसका मतलब आर कैसा होगा, plus minus root B X Y B Y X. तो अगर क्वेश्चन में ये होता कि दोनों प्रतीपगमन गुणांक धनात्मक हैं या ऋणात्मक के स्थान पे अगर क्वेश्चन में धनात्मक होता, यानी नेगेटिव के स्थान पे क्वेश्चन में पॉजिटिव गिवन होता, तो अगर ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, तो आर को भी कैसा होना पड़ेगा, पॉजिटिव होना पड़ेगा। तो क्वेश्चन में अगर ऋणात्मक के स्थान पे धनात्मक है यानी नेगेटिव के स्थान पे पॉजिटिव गिवन है, तो हमारा करेक्ट ऑप्शन है वो होता फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होता। और दो ही केस पॉसिबल है, या तो दोनों धनात्मक या दोनों ऋणात्मक। एक धनात्मक और एक ऋणात्मक संभव इसलिए नहीं है क्योंकि अगर एक धनात्मक होगा और एक ऋणात्मक होगा तो आर स्क्वायर की वैल्यू कैसी हो जाएगी, पॉजिटिव इंटू नेगेटिव, और पॉजिटिव इंटू नेगेटिव यानी आर स्क्वायर कैसा होगा, नेगेटिव होगा, और आर कैसा हो जाएगा, इमेजिनरी हो जाएगा। जबकि आर हमेशा रियल होता है और माइनस वन टू वन के बीच में लाई करता है। तो इसका मतलब ऐसा संभव नहीं है कि एक वैल्यू पॉजिटिव हो जाए और एक वैल्यू नेगेटिव हो जाए। तो करेक्ट ऑप्शन अगर दोनों नेगेटिव तो आर नेगेटिव और दोनों पॉजिटिव तो आर भी कैसा, पॉजिटिव। क्वेश्चन है सहसंबंध गुणांक आर तथा समाश्रयण गुणांक बी एक्स वाई व बी एक्स वाई के मध्य संबंध है। The relationship between the correlation coefficient R and the regression coefficient B X Y and B Y X is, first option R equals to B X Y into B Y X का square, second option R equals to plus minus root B X Y into B Y X, third option है R equals to B X Y into B Y X, fourth option है R equals to B X Y plus B Y X upon two यानी इनका एवरेज। तो ये हम क्वेश्चन पढ़ चुके हैं। तो आर स्क्वायर बराबर B X Y B Y X और this implies R equal to plus minus root B X Y into B Y X. तो हमारा करेक्ट ऑप्शन है सेकंड ऑप्शन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है RPSC ASSISTANT PROFESSOR economics 2016 में आया क्वेश्चन। क्वेश्चन है अभिकथन ए सहसंबंध गुणांक प्रतीपगमन गुणांकों का ज्यामितीय माध्य होता है, कारण R, R equal to plus minus root of B X Y into B Y X. और चार ऑप्शन दे रखे हैं। फर्स्ट ऑप्शन है ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या है। सेकंड ऑप्शन है ए और आर दोनों सही हैं किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। थर्ड ऑप्शन है ए सही है किंतु आर गलत है। और फोर्थ ऑप्शन है ए सही है किंतु आ, ए आ, आर सही है किंतु ए गलत है। एसर्शन ए दे रखा है correlation coefficient is the geometric mean between regression coefficient. तो ज्योमेट्रिक मीन को हिंदी में ज्यामितीय माध्य भी बोलते हैं, गुणोत्तर माध्य भी बोल सकते हैं। तो ज्यामितीय माध्य नाम भी आ सकता है, गुणोत्तर माध्य भी आ सकता है, बात एक ही है। रीजन are they रखा है R equal to plus minus root B X Y into B Y X. First option है both A and R are correct and R is the correct explanation of A. Second option है both A and R are correct but R is not correct explanation of A. और थर्ड रखा है A is correct but R is incorrect. और फोर्थ ऑप्शन रखा है R is correct but A is incorrect. तो हमें बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही है। तो हम पढ़ चुके हैं दोनों रिजल्ट, लेकिन फिर भी सही ऑप्शन कई बार थोड़ा सा भी अगर इधर उधर हो जाते हैं तो चूक जाते हैं। ये तो हमें भी पता है कि जो कथन है वो ये सही है और रीजन are है वो भी सही है। हम प्रूफ कर चुके हैं इसी लेक्चर में कि आर स्क्वायर बराबर B X Y into B Y X, तो इसका मतलब जो आर है वो इन दोनों का क्या है, ज्योमेट्रिक मीन है। और उससे हम सोल्व करके लिखें तो आर बराबर प्लस माइनस ये लिख सकते हैं। लेकिन ये बताना जरूरी है कि ए और आर दोनों सही हैं, ये तो सही हो गया। तो फर्स्ट स्टेटमेंट सेकंड स्टेटमेंट दोनों में करेक्ट ऑप्शन है, लेकिन करेक्ट ऑप्शन है कौन सा वो देखना है, क्या ये सही इसका एक्सप्लेनेशन है और या नहीं है। तो सही एक्सप्लेनेशन ये है कि B X Y equal to होता है R into sigma X upon sigma Y upon sigma X, B X Y है तो sigma X upon sigma Y, और बी वाई एक्स है तो उसके बराबर होता है R into sigma Y upon sigma X. तो वाई ऑन एक्स यानी sigma Y upon sigma X, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करके अपन ये रिजल्ट प्राप्त करते हैं। तो अगर एक्सप्लेनेशन की बात पूछें, रीजन की बात पूछें तो रीजन ये देना पड़ेगा या फिर कोई दूसरा फॉर्मूला होगा वो देना पड़ेगा। ये तो इसी स्टेटमेंट को मैथमेटिकल फॉर्म में लिख रखा है तो इसको इसका एक्सप्लेनेशन नहीं है, ये इसकी व्याख्या नहीं है। तो हम कहेंगे both A and R correct but R is not correct explanation of A, यानी ए और आर दोनों सही हैं किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। तो हमारा सेकंड ऑप्शन करेक्ट है, यानी ऑप्शन सेकंड इज करेक्ट।
NDA 2016 में आया क्वेश्चन है। क्वेश्चन है सहसंबंध गुणांक क्या होगा यदि समाश्रयण गुणांक 0.2 और 1.8 है। The coefficient of correlation when coefficient of regression are 0.2 and 1.8। तो REGRESSION कोफिशिएंट की वैल्यू दे रखी है 0.2, तो मैंने माना B X Y equal to 0.2 and B Y X equal to 1.8। तो अगर वैल्यू नहीं पता है कि कौन सी बी एक्स वाई की है कौन सी बी वाई एक्स की है, तो हम अपनी तरफ से एक को बी एक्स वाई मान लेंगे, एक को बी वाई एक्स मान लेंगे। और आर अगर ये दोनों पॉजिटिव हैं तो आर भी पॉजिटिव होगा, तो पॉजिटिव साइन लेने पर R equal to B X Y into B Y X. Solve करेंगे तो 0.2 इंटू 1.8 और मल्टीप्लाई करने पर 0.36 और रूट लेने पर 0.6। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन है थर्ड ऑप्शन, यानी हमारा थर्ड ऑप्शन है वो क्या होगा, करेक्ट ऑप्शन होगा। तो थर्ड ऑप्शन आ गया। अगर किसी को रूट लेने में दिक्कत है तो आप इसका स्क्वायर करेंगे तो 0.36 आ जाएगा, या फिर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि 36 अपॉन हंड्रेड का रूट, तो जो होता है 36 का रूट 6 और 100 का रूट 10, और 6 में अगर 10 से डिवाइड करेंगे तो 0.6। तो सिंपल सी कैलकुलेशन है। ऐसा ही एक सिंपल सा क्वेश्चन और पूछा है, उसमें वैल्यू दी हुई है 0.2 एंड 0.8। तो अब अगर ये वैल्यू है तो आर की वैल्यू होगी वो होगी 0.2 इंटू 0.8 रूट के अंदर, सोल्व करने पर 0.16 और 0.16 है तो इसका मतलब 0.4, तो हमारा 0.4 करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो वैल्यू अगर इस प्रकार की है, दोनों पॉजिटिव हैं तो आर पॉजिटिव होगा। इस ऑप्शन में तो चारों वैल्यू पॉजिटिव हैं, कई बार ऑप्शन में दो पॉजिटिव दो नेगेटिव वैल्यू मिलती हैं, तो हम दो वैल्यू तो अपन बिना सोल्व किए डिस्कार्ड कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, given that the regression coefficient are minus one point five and minus zero point five, the value of correlation coefficient is, first option है 0.75, सेकंड ऑप्शन है 0.7, थर्ड ऑप्शन है माइनस ज़ीरो पॉइंट एट सेवन और फोर्थ ऑप्शन है माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव। तो हमें गिवन है बी एक्स वाई को मैंने माना कि माइनस वन पॉइंट फाइव है एंड बी वाई एक्स को मैंने माना कि माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव है। अगर ये दोनों वैल्यू गिवन है तो अगर ये दोनों नेगेटिव हैं तो आर भी नेगेटिव होना चाहिए। इसका मतलब हमारा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट नहीं हो सकता, सेकंड ऑप्शन करेक्ट नहीं हो सकता, तो करेक्ट ऑप्शन होगा थर्ड या फोर्थ। अब ये ऑप्शन है माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव और ये वैल्यू भी है माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव, तो अगर ये दोनों वैल्यू इक्वल होती माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव और ये भी माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव, तो आंसर होता माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव। तो दोनों वैल्यू इक्वल नहीं है तो इसका मतलब आंसर न ये आएगा न ये आएगा, तो इसका मतलब ये ऑप्शन भी करेक्ट नहीं है, तो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो गया थर्ड ऑप्शन। तो हम बिना सोल्व किए क्वेश्चन का आंसर लगा सकते हैं, आंसर होगा माइनस ज़ीरो पॉइंट एट सेवन।
लेकिन अगर सोल्व करना हो तो फिर कैसे करेंगे, तो आर इक्वल टू होता है प्लस माइनस, दोनों वैल्यू पॉजिटिव है तो पॉजिटिव साइन लेना पड़ेगा, दोनों वैल्यू नेगेटिव है तो नेगेटिव साइन लेना पड़ेगा। तो negative of B X Y into B Y X minus root के अंदर minus one point five into minus zero point five minus minus into minus plus हो जाएगा, और इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवेंटी फाइव, तो zero point seven five, zero point seven five का अगर रूट लेंगे तो जीरो पॉइंट सेवन फाइव का रूट जीरो पॉइंट सेवन फाइव से बड़ा होता है, यानी जीरो पॉइंट सेवन फाइव से अगर हम वैल्यू निकालेंगे तो इसकी वैल्यू आएगी लगभग पॉइंट एट सिक्स के करीब, जो कि पॉइंट एट सेवन के लगभग है। तो इसकी वैल्यू होगी माइनस जीरो पॉइंट एट सेवन। ये हमारा करेक्ट ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन। तो अगर आप ऐसे भी नहीं निकालना चाहें तो आपको पता है कि जो ये पॉइंट सेवन फाइव है इसको अगर मैं लिखना लिख सकता हूँ minus point two five into three root के अंदर, और पॉइंट टू फाइव का जो रूट होता है वो होता है जीरो पॉइंट फाइव, तो minus zero point five into root three और minus zero point five root three की वैल्यू होती है वन पॉइंट सेवन थ्री टू, और अगर इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो लगभग जो वैल्यू है वो हमारी इसके करीब ही होगी। तो दोबारा करेक्ट ऑप्शन हमारा कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन करेक्ट है। लेकिन जब क्वेश्चन अगर देखने से ही पता चल रहा हो कि आंसर थर्ड ऑप्शन है तो इतना भी सोल्व करने की आवश्यकता नहीं है। तो ऑप्शन अगर दो पॉजिटिव दो नेगेटिव हैं तो दो इजीली कट जाते हैं, या तो दोनों पॉजिटिव वाले कट जाएंगे या दोनों नेगेटिव कट जाएंगे, depend on the value of regression coefficient. Regression coefficient की वैल्यू नेगेटिव है तो पॉजिटिव वाले ऑप्शन कट जाएंगे, और इनकी वैल्यू अगर पॉजिटिव गिवन है तो नेगेटिव वाले ऑप्शन कट जाएंगे।